हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल खस्ता, कुरकुरी और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट और बिल्कुल चटपटी नमक पारे की रेसिपी, जिसे आप एक बार बना लेंगे तो चाहे तो हफ्तों और महीनों तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस कुरकुरी और चटपटी सी नमक पारे की रेसिपी स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट के। क्या क्या इंग्रेडिएंट है सब कुछ बताऊंगी, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ तीन कप नाप करके मैदा लिया हुआ। आप चाहें तो यहाँ पर दो कप मैदा और एक कप गेहूँ के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधी चम्मच मंगरेल डाला हुआ है। साथ में मैं इसमें एक चम्मच भर करके अजवाइन डालूंगी। हाथों से थोड़ा सा इस तरह से मसल करके फिर डालेंगे, जिससे कि इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छे से इसमें फैल जाएगा। उसके बाद से इसमें हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और मोन करने के लिए तीन बड़े चम्मच घी को पिघला करके लेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ घी की जगह कोई खाने वाला तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बस सरसों के तेल का इस्तेमाल मत कीजिएगा। आधे चम्मच यहाँ पर मैंने नाप करके देख सकते हो आप लोग खाने वाला सोडा लिया हुआ है, मीठा सोडा, जिससे कि हमारा नमक पारा बिल्कुल खस्ता और कुरकुरा बनेगा और बहुत ज़्यादा फुला फुला हुआ क्रिस्पी सा बनेगा। अच्छे से हाथों से रगड़ते हुए, आने के हाथों के बीच में रख करके इस समय मसल से मसलते हुए
अच्छा सा इसमें मोयन लगा लेंगे और तीन से चार मिनट के अंदर इसमें अच्छी तरीके से सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएंगी और अच्छे से इसमें मोयन लग जाएगा। अब यहाँ पर हम पानी लेंगे इसे गूँथने के लिए। तो यहाँ पर हल्का गुनगुना पानी का इस्तेमाल करेंगे। इससे हमारा जो नमकीन है और नमक पारा है वो अच्छे से कुरकुरा और क्रिस्पी बनता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है खाने में। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि यहाँ पर हल्का गुनगुने पानी का हम इस्तेमाल करेंगे आटे को गूँथने के लिए।
तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसे एक मीडियम साइज़ का थिक यानी कि थोड़ा सा टाइट ही हम इसका एक आटा गूँथेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट मत गूँथिएगा वरना ये अच्छे से कुरकुरा नहीं बनेगा। थोड़ा सा हम इसे सख्त आटा ही लगाएंगे इसका। अब इसे ढक करके रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पर, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। मैदे की कोई भी चीज़ बनाइए उसे कम से कम 10 से 15 मिनट रेस्ट दीजिए, जिससे इसका एक बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। दे लीजिए 10 से 15 मिनट के बाद ये अच्छे से सेट हो गया है बिल्कुल अच्छे से। और इसे हल्का सा हम हाथों से फिर एक बार मसल लेंगे, जिससे कि सभी चीज़ें इसकी आपस में एक बार अच्छे से मिक्स हो जाएँ। अब लीजिए जब हमने आटे को अच्छे से मसल लिया हुआ तो एक चकला ले लेंगे और चकले पर हम इसे एक छोटी सी लोई, जैसे लोई थोड़ी सी बड़ी लेंगे, दो रोटियों के समान जितनी हमारी लोई होती है उतनी बड़ी हम लोई लेंगे और ले करके इसकी गोल सी बॉल बना लेंगे और पूरे चकले पर बेलन की हेल्प से थोड़ा सा आटा लगाकर या मैदा लगा करके हल्का हल्का धीरे धीरे हम इस पर बेल लेंगे।
अब इस तरह से हम बेलन की हेल्प से बेलते हुए इसकी एक नॉर्मल रोटी बेल लेंगे। थोड़ी सी डबल रोटी जैसे होती है उतनी डबल रोटी इतनी मोटी रखिएगा। इस तरह का एक ढक्कन ले लेंगे कोई भी और धीरे धीरे इस तरह से कट करेंगे तो इसका एक शेप अच्छा सा चांद वाला निकल आएगा, जो कि हमने शेप दिया हुआ अपने नमक पारे को। इस तरह से कट करते हुए हम एक बार में तीन कट कर लेंगे। देख सकते हो आप लोग आराम से इसमें तीन आ जाएगा और अच्छे से कट हो जाएगा। तो इस तरह से सभी पीसेस को हम सेम प्रोसेस के साथ कट कर लेंगे और काट करके निकाल लेंगे। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स मैंने सभी को पीसेस को कट करके रख लिया हुआ है। देख सकते हो आप लोग ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, मीडियम साइज़ का ही रखिए, क्योंकि ये जब हम तलेंगे तो ये थोड़े थोड़े फूल जाएंगे और फूल करके अपने साइज़ से डबल हो जाएंगे। चलिए चलते हैं अब तलने के लिए। गैस पर कढ़ाई रख दीजिएगा। कढ़ाई में हम तेल डाल लेंगे और तेल को मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा हल्का गुनगुना गर्म कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म मत कीजिएगा।
जैसे ही हल्का गुनगुना हो जाएगा, हम तेल को गर्म होने के बाद कोई भी आप खाने वाला तेल यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो घी में या फिर रिफाइंड ऑयल में आप यहाँ पर तल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा करके हम इन्हें डालते जाएंगे और यहाँ पर डालने वक्त ध्यान दीजिएगा, इसे चलाइएगा मत, ये चिपक भी जाए आपस में तो ये मत परेशान हो, ये निकलेंगे नहीं, बस इन्हें इसी तरह से डाल दीजिएगा। थोड़ी देर बाद ये खुद ब खुद ही तली को छोड़ देंगे और गैस की फ्लेम को यहाँ ध्यान दीजिएगा कि मीडियम टू लो रखिएगा। थोड़ी देर में देख सकते हो आप लोग ये सब के सब तली को छोड़ करके ऊपर तैरना स्टार्ट कर दिया। अब, अब हमें इसे हल्के हाथों से चला लेना है और थोड़ा सा उलट पुलट कर देना है और इसी तरीके से ये धीरे धीरे तीन से चार मिनट के अंदर अच्छे से फूल जाएंगे और अच्छी तरीके से खूबसूरत गोल्डन कलर में क्रिस्पी होने लगेंगे। तो देख सकते हो आप लोग इनका हल्का हल्का सा कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। इसे बस हल्के हल्के हाथों से चलाते रहिएगा और इसी तरह से ये धीरे धीरे बिल्कुल अच्छे से कुरकुरे क्रिस्पी गोल्डन कलर के हो जाएंगे। देख सकते हो आप लोग इनका कलर थोड़ा सा और हल्का डार्क हो गया है। बस अब हमें इस, इसी स्टेज पे इन्हें निकाल करके रख लेना है। सेम प्रोसेस के साथ हम सभी को तल करके निकाल लेंगे और इसी तरीके से मैंने सभी को फ़िलहाल तल करके निकाल लिया हुआ है। अब हमें क्या करना है, इसे चटपटा और टेस्टी सा टेस्ट देने के लिए यहाँ पर भर करके एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे, जिससे कि इसका टेस्ट बिल्कुल चटपटा हो जाएगा। आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है, तो यहाँ पर आधी चम्मच डाली हुई मैंने। स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे और यहाँ पर सारे मसाले अच्छे से इसमें चिपक जाए इसलिए उसी वाली कढ़ाई में से गर्मा गर्म दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो हमारा चाट मसाला है, नमक है और लाल मिर्च पाउडर है, ये अच्छे से सभी नमक पारों में लग जाएगा और गर्मा गर्म होने की वजह से अच्छे से उनमें चिपक जाएगा, जिससे कि खाने में बाद में इनका फ्लेवर और स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको एक बात याद दिला दूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मुझे अपना एक प्यार भरा सा सपोर्ट दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो और यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा। इस तरह से देख सकते हो आप, और अच्छे से मैंने मसालों को मिला लिया हुआ और अब मैं यहाँ पर आप सभी को तोड़ कर दिखा देती हूँ कि कितने ज़्यादा फुले फुले और क्रिस्पी बने हुए हैं, बिल्कुल खस्ता बनते हैं और बिल्कुल इसमें अच्छे से मसाले लग जाते हैं। अभी थोड़े से ये टाइट है क्योंकि अभी हमने जस्ट तल करके निकाला हुआ है। अच्छे से ठंडा जब हो जाएगा ये बिल्कुल खस्ता और कुरकुरा हो जाता है। थोड़ी देर बाद देख सकते हो आप लोग अच्छे से ये टूट जाता है और खाने में बिल्कुल चटपटा टेस्टी और अच्छा सा स्वाद इसका लगता है। कैसी लगी रेसिपी आपको ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Bye bye.